ओके, तो अब हम JavaScript में math एक्सप्रेशंस को देखते हैं। जहाँ पे हम नंबर्स यूज़ कर सकते हैं वहाँ हम math एक्सप्रेशंस भी यूज़ कर सकते हैं। तो जैसा यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है, यहाँ पे हमने एक वेरिएबल डिक्लेयर किया है जिसका नाम है z, और उस वेरिएबल में वो वेरिएबल वैल्यू क्या स्टोर कर रहा है, 15। मतलब उस वेरिएबल को हमने 15 की वैल्यू असाइन की है। तो ये 15 हम ओके, अगर आप आउटपुट देखोगे इस प्रोग्राम का तो यहाँ पे हमें क्या शो होगा, 15 शो होगा। अब ये 15 हम लेट सपोज हम 7 प्लस 8, अब सेव करके अगर हम आउटपुट देखेंगे तो अब भी ये 15 दे रहा है। तो हम अल्टरनेटिवली इस तरह भी वैल्यू दे सकते हैं, मतलब math एक्सप्रेशंस भी यूज़ कर सकते हैं। अब अगर आप अलर्ट जनरेट करना चाहते हो, लेट सपोज जिस तरह हमने पहले किया था, अलर्ट के लिए हम कीवर्ड यूज़ करते हैं अलर्ट, और अलर्ट में भी हम एक्सप्रेशंस यूज़ कर सकते हैं, math एक्सप्रेशंस यूज़ कर सकते हैं। सेव करके आउटपुट देखते हैं इसका, तो आप देख सकते हो अलर्ट 10 10 क्यों, क्योंकि यहाँ पे हमने 5 प्लस 5, इस तरह हम मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन एटसेट्रा और भी बहुत कुछ कर सकते हैं। सेव करते हैं, रिफ्रेश, तो ये देखें। ओके, तो अब हम क्या देखते हैं, अब हम इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट को देखते हैं कि वैल्यू को हम इंक्रीमेंट किस तरह कर सकते हैं और डिक्रीमेंट किस तरह करते हैं। तो लेट्स सपोज हमारे पास एक वेरिएबल है नम, जिसकी वैल्यू है फॉर एग्जांपल 5। ओके, तो यहाँ पे हम नम प्लस प्लस लिखते हैं। नम प्लस प्लस का मतलब क्या होगा कि हम नम की जो वैल्यू है वो इंक्रीमेंट कर रहे हैं। मतलब यहाँ पे नम की वैल्यू 5 है तो नीचे नम की वैल्यू क्या होगी, 6 होगी। कैसे सिक्स होगी, नम प्लस प्लस का मतलब है कि नम प्लस 1। तो ये, ये डेटा भी हम स्टोर करते हैं किसी वेरिएबल में। लेट सपोज हम इसे एक और वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं न्यू नम के नाम से। ओके, तो ये हमने क्या किया है, एक वेरिएबल डिक्लेयर किया है जिसको हमने वैल्यू असाइन की है किस चीज़ की, नम की, और नम की वैल्यू क्या है, फाइव। अब अगर आप आउटपुट देखोगे इसका, अलर्ट के ज़रिए देखते हैं, चलो अलर्ट के ज़रिए देखते हैं। अलर्ट किसका आउटपुट देखते हैं, पहले हम नम का आउटपुट देखते हैं। तो सेव करके रिफ्रेश करते हैं, यहाँ पे हमें क्या दे रहा है, सिक्स दे रहा है। स्ट्रेंज। <laughs> ओके, तो नम प्लस प्लस क्या कर रहा है, नम की जो ओरिजिनल वैल्यू है उसमें वन ऐड कर रहा है। और अगर हम यहाँ पे न्यू नम की वैल्यू का आउटपुट देखेंगे तो वो हमें क्या देगा, रिफ्रेश करते हैं, फाइव। ओके, तो यहाँ हम क्या कर रहे हैं, न्यू नंबर को हम वैल्यू असाइन कर रहे हैं नम की। उसके बाद क्या हो रहा है, नम की वैल्यू में एक ऐड हो रहा है, मतलब इंक्रीमेंट हो रहा है। तो नम की वैल्यू होगी सिक्स और न्यू नम की वैल्यू क्या होगी, फाइव होगी, मतलब जो ओरिजिनल वाली वैल्यू है। अब अगर हम ये प्लस प्लस वेरिएबल से पहले लिखेंगे तो अब क्या होगा, सेव करते हैं इसे, अब क्या होगा, अब नम की वैल्यू में वन इंक्रीमेंट होगा और न्यू नम की वैल्यू में भी वन का इंक्रीमेंट होगा, मतलब जो नई वैल्यू होगी न्यू नम की वही वैल्यू न्यू नम में स्टोर होगी, मतलब नम की वैल्यू अब सिक्स होगी और न्यू नम की वैल्यू भी सिक्स होगी। पिछले वाले एग्जांपल में कैसा था, नम प्लस प्लस वाले एग्जांपल में कैसा था, न्यू नम की वैल्यू फाइव थी और नम की वैल्यू सिक्स थी। अब क्या होगा, अब दोनों की वैल्यूज सिक्स होगी। सेव करते हैं, न्यू नम पहले देखते हैं, रिफ्रेश, देखें सिक्स, और अगर आप नम की वैल्यू देखें, कंट्रोल एस, रिफ्रेश, तो इस तरह हम क्या करते हैं, वेरिएबल की वैल्यू को इंक्रीमेंट करते हैं। सिमिलरली हम डिक्रीमेंट भी करते हैं।
वैल्यू फाइव है। अब अगर हम num minus minus num minus minus का मतलब नम माइनस वन तो अब वैल्यू क्या होगी नम की? नम की वैल्यू फोर होगी, जबकि न्यू नम की वैल्यू वही पुरानी वाली फाइव होगी। सेव करते हैं पहले नम तो नम की वैल्यू फोर होगी अब। रिफ्रेश देखिए, अगर आप न्यू नम की वैल्यू देखें न्यू नम कंट्रोल एस तो न्यू नम की वैल्यू अब फाइव होगी। ये देखिए, उसी तरह सिमिलरली अगर हम इसको पहले लिख के वेरिएबल से, अब क्या होगा? अब नम की वैल्यू भी फोर होगी और न्यू नम की वैल्यू भी फोर होगी। सेव करते हैं, रिफ्रेश फोर और कंट्रोल एस रिफ्रेश फोर। तो इस तरह हम क्या करते हैं JavaScript में? वेरिएबल को इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट करते हैं इजीली। ओके, अब हम क्या देखते हैं, अगर आप कॉम्प्लेक्स नंबर पे arithmetic operation करना चाहते हो, मतलब अगर आप कॉम्प्लेक्स arithmetic operations करना चाहते हो, तो जिस तरह आपने अलजबरा में सीखा है बिल्कुल उसी तरह जेएस में भी, मतलब JavaScript में भी कॉम्प्लेक्स arithmetic operations होते हैं। एग्जाम्पल देखते हैं। Let's suppose हमारे पास एक वेरिएबल है टोटल, जिसको हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हम arithmetic operation करने जा रहे हैं। तो let's suppose five plus two multiply by three, तो अलजबरा की रूल के मुताबिक इसका आउटपुट क्या होगा? अलर्ट टोटल। अलजबरा की रूल के मुताबिक मेरे ख्याल से इसका आउटपुट होगा पहले टू मल्टीप्लाई बाई थ्री होगा, उसके बाद टू मल्टीप्लाई बाई थ्री का रिजल्ट फाइव के साथ ऐड होगा, तो two multiply by three six plus five eleven. Save करके आउटपुट देखते हैं तो देखिए इलेवन। अब अगर हम यहाँ फाइव प्लस टू को पेरेंथेसिस में लिख के। तो अब क्या होगा, अब पहले 5 प्लस 2 ऐड होंगे, उसके बाद इसका रिजल्ट 3 के साथ मल्टीप्लाई होगा। तो जब 5 प्लस 2 ऐड होंगे तो इसका एडिशन 7 मल्टीप्लाई बाई 3, अब रिजल्ट क्या होगा, 7 मल्टीप्लाई बाई 3 21। सेव करते हैं, रिफ्रेश। तो इस तरह आप क्या कर सकते हो, JavaScript में कॉम्प्लेक्स athematic Operations कर सकते हो।